नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे नीतीश कुमार के बारे में और नीतीश कुमार की पार्टी जदयू के बारे में। जदयू में फिलहाल सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, ऐसा पार्टी के अंदर चल रही घमासानों को लेकर पता चला है और राजद की तरफ से लगातार आ रहे बयानों के बाद से इस तरह की हलचल सामने आई है, जिसमें यह कहा जा रहा है कि जदयू के अंदर सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। इसको आइए हम सबसे पहले विस्तार से समझते हैं कि आखिर जदयू के अंदर सब कुछ ठीक क्यों नहीं चल रहा है। क्योंकि जब नीतीश कुमार सरकार की जब गठन के इतने दिन हो गए हैं, उसके बाद से मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हुआ है। लगभग पंद्रह मंत्री बनाए गए हैं, इसमें से कई ऐसे मंत्री हैं जिनको तीन से चार पदभार मिला हुआ है। लेकिन अब बात जो राजद की तरफ से सामने आ रही है, राजद की तरफ से कहा जा रहा है अब तक मंत्रिमंडल का विस्तार क्यों नहीं हुआ है। तो ऐसे में राजद आरोप लगा रही है कि बीजेपी और जदयू में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। इधर राजद में भी सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। राजद में भी अपने प्रदेश दो प्रदेश अध्यक्षों के साथ ही 10 से 11 नेता हैं जिनको उन्होंने छह साल के लिए पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया है। ऐसे में जदयू, राजद और बीजेपी, इन तीनों को लेकर यह कहा जा रहा है कि सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। तो सब कुछ ठीक क्यों नहीं चल रहा है, इसको लेकर हम जोड़ते हैं कि आखिर वो कौन सी कड़ी है जिसको लेकर ये तीनों जुड़े हुए हैं। तो इन तीनों में से सबसे पहला नाम सामने निकल कर आ रहा है वह है अब्दुल बारी सिद्दीकी का। अब्दुल बारी सिद्दीकी को जदयू चाहती है कि अपने खेमे में रखे। इसको लेकर राजद में जो घमासान है उसको लेकर यह है कि वो केवटी से इस बार विधानसभा का चुनाव लड़े थे, मगर वो केवटी से चुनाव हार गए। इस हार को लेकर राजद में ये अंतरकला है कि पार्टी के अंदर के लोगों ने भीतरघात की कोशिश की है और राजद ये चुनाव हार गई। लेकिन इधर जदयू में इसको लेकर जो बवाल मचा है वो इसलिए बवाल मचा है कि नीतीश कुमार को लेकर ये कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार चाहते हैं कि उनके केंद्रीय मंत्रिमंडल में एक ऐसा मंत्री हो जो मुस्लिम समुदाय से आता हो और मुस्लिमों का वोट बैंक वो अपनी तरफ करना चाहते हैं। ऐसे में वो पार्टी से नाराज चल रहे अब्दुल बारी सिद्दीकी को अपने खेमे में लाना चाहते हैं। लेकिन जदयू में सब कुछ ठीक नहीं है, ये कहने की बात इसलिए कही जा रही है क्योंकि उसके जो 50 प्रतिशत ऐसे नेता हैं वो चाह रहे हैं कि अब्दुल बारी सिद्दीकी हमारे नेता ना बने, यानी कि मुस्लिमों के नेता ना बने। वो जो चाहते हैं कि जदयू में ही एक एमएलसी हैं कामरे, उनको वो चाहते हैं कि वो जदयू का नेता बने। ऐसे में जदयू, बीजेपी और राजद के बीच में अंतरकलह की स्थिति उत्पन्न हो गई है। इस अंतरकलह को लेकर और पार्टी में नए केंद्रीय मंत्रिमंडल को लेकर यह कहा जा रहा है, जदयू की तरफ से यह कहा गया और बीजेपी की तरफ से, दोनों की तरफ से यह कहा गया कि तय समय आने के बाद से पार्टी जो है एक रूपरेखा बनाएगी और वो अपने मंत्रिमंडल का विस्तार कर देगी। लेकिन इन सब चीजों के बीच में जो बिहार राजनीति के विश्लेषक हैं वो ये कह रहे हैं कि अब 14 दिसंबर के बाद से खरमास की स्थिति शुरू हो जाएगी, उसके बाद ये एक महीने खरमास चलेगी। तो ऐसे में अगर पार्टी 14 तारीख के अंदर यानी कि 14 दिसंबर के पहले अगर सब कुछ ठीक कर लेती है तो ठीक है, नहीं तो फिर ये गड़बड़ हो जाएगी, एक महीने के लिए पार्टी में विस्तार नहीं होगा। तो अब आगे देखते हैं कि जदयू, बीजेपी और राजद और अब्दुल बारी सिद्दीकी इन तीनों चारों कड़ियों को कैसे जोड़ती है और नीतीश कुमार कैसे अपने साफ छवि को लेकर और अब्दुल बारी सिद्धकी को अपने साथ लेकर कैसे आगे बढ़ते हैं। बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही वीडियो के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।